हेलो स्टूडेंट, मैं Shivani Solan आपका welcome करती हूँ आपके अपने यूट्यूब चैनल ssc bullet पे। बहुत सारे दिनों से बहुत सारे बच्चे स्ट्रेटेजी के लिए बोल रहे थे कि दो हज़ार चौबीस cgl के लिए मैम आप भी कुछ स्ट्रेटेजी बताइए। तो आज मैं आप बच्चों को बताने वाली हूँ कि आप किस तरह से तैयारी करें cgl 2024 के लिए। कुछ ऐसे बच्चे होंगे जो बिल्कुल बिगनर होंगे, मतलब अभी शुरू करी होगी, फर्स्ट टाइम वो तैयारी कर रहे होंगे। ऐसे बच्चे जिनकी इंग्लिश बहुत ज़्यादा कमज़ोर है, उन्हें इंग्लिश सब्जेक्ट को कैसे स्कोरिंग सब्जेक्ट बनाना है, किस तरह से वो अच्छा स्कोर ला सकते हैं इंग्लिश में, उन सब चीज़ों को मैं आज इस क्लास के अंदर डिस्कस करने वाली हूँ एक एक कर कर। अभी मैं थोड़ा सा आपको इन्फॉर्मेशन दे देती हूँ उन बच्चों को जिनको शायद कोई आइडिया ना हो। सबसे पहला पॉइंट है कि अगर मैं cgl 2024 की बात करूँ तो इसके जो फॉर्म्स होंगे बच्चों, ये आपके जून में आए नोटिफिकेशन, जो कैलेंडर आउट हुआ है आपका, उसके अंदर फॉर्म्स की जो डेट है आपकी 11 जून की दे रखी है और लास्ट डेट जो रहेगी सबमिशन की वो 10 जुलाई है, ठीक है। और अगर मैं एग्जाम्स की बात करूं, जो आपका एग्जाम रहेगा वो सितंबर या फिर अक्टूबर में रहेगा आपका एग्जाम। अगर हम बात करें cgl के लिए क्वालिफिकेशन, तो आपको ग्रेजुएशन कंप्लीट आपकी होनी बहुत ज़रूरी है। दूसरा, एज की जो लिमिट है वो आपकी 18 से 32 इयर्स है। अब मिनिमम 18 और मैक्सिमम आप 32 साल के हो तो आप इस एग्जाम को दे सकते हो। अब देखो, इसमें दो चीजें हैं, इसके अंदर एक प्री है और एक मेंस है, जिसको आप टीयर 1 एंड टीयर 2 बोलते हैं। दो स्टेजेस होंगी आपके cgl के अंदर जो आपको फेस करनी पड़ेंगी, यानी कि इन दोनों स्टेजेस के अंदर कितने क्वेश्चंस होंगे, कितने मार्क्स के होंगे, कितनी नेगेटिव मार्किंग, कितना टाइम मिलेगा, उन सब पॉइंट्स को हम डिस्कस करेंगे। अगर मैं बात करूं टीयर 1 की, जिसको आप प्री बोलते हैं, प्री के अंदर आपको 25 क्वेश्चन मिलेंगे और यहाँ एक क्वेश्चन 2 मार्क्स का होगा, तो यानी कि जो 25 क्वेश्चन है वो आपके 50 मार्क्स के होंगे बच्चों। और इसके लिए आपको और भी इसके अंदर अगर मैं बात करूं यहाँ पर ऑल सेक्शंस के लिए 60 मिनट मिलेगा, केवल इंग्लिश के लिए नहीं, कंप्लीट सेक्शंस के लिए जितने भी सेक्शंस हैं। रिमेनिंग 3 सब्जेक्ट और आते हैं, आपका रीजनिंग आता है, जीएस आता है और उसके साथ साथ आपका मैथ्स आता है। तीन चारों सेक्शंस के लिए जो कंप्लीट टाइम मिलता है वो 60 मिनट का मिलता है और नेगेटिव मार्किंग होती है यहाँ पर 0.5 की, 0.5 की नेगेटिव मार्किंग रहेगी आपके टीयर 1 में, ठीक है। अगर मैं टीयर 2 की बात करूं तो टीयर 2 के अंदर आपके क्वेश्चंस, नंबर ऑफ क्वेश्चन 25 से कितने हो जाएंगे, 45, यानी कि इसमें 20 क्वेश्चन और ऐड हो जाएंगे मेंस में। पहले आते थे 200, बट 2023 में जो चेंज आया उसके बाद आपके क्वेश्चंस हो चुके हैं 45, ठीक है।
अब 45 क्वेश्चंस जो होंगे वो तीन मार्क्स के अकॉर्डिंग, यानी कि यहाँ पर एक क्वेश्चन दो मार्क्स का, ये दोनों के अंदर मेंस में और प्री में डिफरेंस है। प्री के अंदर एक क्वेश्चन दो मार्क्स का होता है और मेंस के अंदर एक क्वेश्चन आपके तीन मार्क्स का होगा। तो यानी कि 45 क्वेश्चन 135 मार्क्स के होंगे आपके। और टाइम इसके अंदर क्या है कि सेक्शंस होते हैं, एक में आपका रीजनिंग और मैथ्स आता है और सेक्शन टू की मैं बात करूं मॉड्यूल में तो उसके अंदर आपका इंग्लिश के साथ जीएस होता है, जीके जीएस वाला पार्ट होता है और उन दोनों के लिए आपको मिलेगा कितना टाइम, 60 मिनट्स मिलेंगे, ठीक है। और यहाँ पर नेगेटिव मार्किंग यहाँ पर भी है, वहां पॉइंट फाइव की है और यहाँ पे वन मार्क की है। ये नेगेटिव मार्किंग आपके मेंस के अंदर होगी, क्योंकि जब आप तैयारी कर रहे हो तो आपको ये सारी चीजें पता होना बहुत जरूरी है। हम कुछ क्वेश्चन गलत करेंगे तो उसका हमें रिजल्ट क्या मिलेगा, रिजल्ट मतलब समझते हो परिणाम क्या होगा। अगर कुछ गलत किया तो उसका हमें परिणाम क्या भुगतना पड़ेगा, तो ये भुगतना पड़ेगा कि आप प्री में एक क्वेश्चन गलत करो तो पॉइंट फाइव मार्क्स कटेंगे और मेंस में एक क्वेश्चन गलत करो तो सीधा सीधा एक मार्क आपका कम हो जाएगा, ठीक है। चलेगा, नेक्स्ट आते हैं, नेक्स्ट पॉइंट की मैं बात करूं। अब आते हैं हमारे सिलेबस पे, क्या सिलेबस है हमारे ग्रामर का सीजीएल के अंदर, ठीक है। तो ये टॉपिक्स है, आप चाहो तो इसके स्क्रीनशॉट ले लो। ये टॉपिक है आपका वर्ब है, टेंस है, types of sentences, question tag, conditional sentences, subject verb agreement, verb, mood, infinitive और जेरेंड। ये सब आपके एक एक टॉपिक जो है ये आपके सिलेबस के अंदर मेंशन है, आपके एसएससी के सिलेबस के अंदर। ये ग्रामर का ही आपका सिलेबस है। अगर मैं बात करूं ये ग्रामर किस तरह से पूछी जाएगी, अब ये आपका स्कूल नहीं है जहां पे आपसे पूछेगा what do you mean by noun या what is the meaning of noun या डिफाइन नाउन। यहाँ पर ये ग्रामर वाला जो पार्ट है ये किस तरह से पूछेगा बच्चों, तो ये ग्रामर वाला पार्ट आपसे पूछेगा एरर डिटेक्शन फॉर्म में, कलर और सेंटेंस इंप्रूवमेंट। ये तीनों टाइप ऑफ क्वेश्चन जो है ये कंप्लीटली बेस्ड ऑन ग्रामर है। आपके ये जो ग्रामर के टॉपिक हैं, ये जितने भी ग्रामर के टॉपिक्स हैं इस पे जो क्वेश्चंस बनते हैं वो आपके एरर डिटेक्शन, फिलर और सेंटेंस इंप्रूवमेंट, ठीक है, इन तीनों फॉर्म में बनेंगे। इसके बाद आता है आपका रीडिंग पार्ट। रीडिंग पार्ट के अंदर आती है आपकी तीन चीजें, सेंटेंस अरेंजमेंट, रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन और क्लोज टेस्ट। ये तीनों आपके रीडिंग का ही पार्ट है। क्लोज टेस्ट के अंदर आपको रीडिंग के साथ साथ ग्रामर की भी हेल्प चाहिए होती है। तो क्लोज टेस्ट मैं ये नहीं कहूंगी ये कंप्लीटली बेस्ड ऑन रीडिंग है, इसमें आपको फिफ्टी परसेंट आप कह सकते हो कि आपको ग्रामर की जरूरत पड़ेगी, क्योंकि अगर पांच क्वेश्चन आते हैं तो मिनिमम दो और मैक्सिमम तीन क्वेश्चन आपके सीधा सीधा ग्रामर बेस्ड आ जाते हैं। जैसे टेंस से रिलेटेड क्वेश्चन आ जाएगा, सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट से रिलेटेड क्वेश्चन आ जाएगा, कंडीशनल से क्वेश्चन आ जाता है। तो इस तरह के क्वेश्चंस आपके क्लोज टेस्ट में भी पूछे जाते हैं, क्योंकि यहाँ पर आपको पैराग्राफ दिया होगा, किस फॉर्म में दिया होगा बच्चों, इनकम्प्लीट, आधा अधूरे फॉर्म में दिया होगा, है ना। तो इसीलिए वहां पर आपको हेल्प करेगा ग्रामर वाला पार्ट, ठीक है। इसके बाद आपका synonym, antonyms, homonyms, one word substitution, idiom phrases, spell test, ये सब आपके किसका पार्ट है, वोकैबुलरी का पार्ट है। ये सब किसका पार्ट है, वोकैबुलरी। यानी कि इंग्लिश के तीन सेक्शंस होते हैं, सेक्शंस लिखा नहीं होगा section first, second, third, but ये तीन सेक्शंस में ही आपके क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, grammar, reading and vocabulary. Next आते हैं, अब देखो मैं आपको टॉपिक वाइज वेटेज बता रही हूँ टीयर वन में क्या है इंग्लिश की। अगर मैं बात करूं यहाँ पर एक्टिव पैसिव की, तो एक्टिव पैसिव का रोल ग्रामर से बिल्कुल अलग हटकर है। क्यों? क्योंकि इसमें क्वेश्चन सीधा सीधा आता है कन्वर्जन बेस्ड। कन्वर्जन का मतलब होता है change the sentence but without changing the meaning. पूछता सीधा डायरेक्ट से इनडायरेक्ट पूछता है और इनडायरेक्ट से डायरेक्ट, एक्टिव से पैसिव और पैसिव से एक्टिव। और इसके क्वेश्चंस दो और दो, दो दो क्वेश्चंस आते हैं इसके। क्लोज टेस्ट की हम बात करें तो क्लोज टेस्ट पांच, ईडियम्स की मैं बात करूं दो, कलर्स की मैं बात करूं एक से दो क्वेश्चन, वोकैबुलरी के अंदर सिनोनिम एंटोनिम्स की मैं बात करूं तो दो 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 क्वेश्चंस हैं। एरर डिटेक्शन की बात करें तो दो क्वेश्चन, पैराजम्बल सेंटेंस अरेंजमेंट की बात करूं तो दो क्वेश्चन, स्पेलिंग की बात करें तो एक से दो question and one word substitution की बात करें तो दो। टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चंस कितने हो गए, 25। ये है आपका टीयर वन, ठीक है, टॉपिक वाइज जो वेटेज है। अगर हम इसी तरह से टॉपिक वाइज वेटेज की बात करें टीयर टू के अंदर, तो उसके अंदर देखो वेटेज क्या है। अगर मैं रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन की बात करूं तो सीधा सीधा नंबर ऑफ क्वेश्चंस जो हैं वो आपके बारह हैं, यानी कि तीन पैसेज, ठीक है, तीन पैसेज चार चार क्वेश्चंस के साथ, तो सीधा सीधा बारह क्वेश्चंस हो जाते हैं। सिनोनिम एंटोनिम्स एक से दो, ईडियम फ्रेजेस दो, पैराजम्बल एक से छह, मतलब कुछ ऐसे भी रहे हैं पेपर जिसमें पांच भी आ गए हैं, चार भी आ गए, कुछ ऐसे भी हैं जिसमें एक ही आया है ना, दो ही आए हैं। और एरर डिटेक्शन की बात करें दो से तीन, सेंटेंस इंप्रूवमेंट की बात करें दो से तीन, एक्टिव पैसिव अगेन दो से तीन, डायरेक्ट इनडायरेक्ट भी दो से तीन, और फिलर्स की बात करें तो वो भी आपके दो से तीन क्वेश्चंस हैं। अगर मैं बात करूं यहाँ पे वन वर्ड सब्सटीट्यूशन की, तो ये भी आपके दो क्वेश्चंस हैं, स्पेलिंग का भी दो, क्लोज टेस्ट की बात करें तो सीधा सीधा पांच क्वेश्चन, क्योंकि एक क्लोज टेस्ट के अंदर पांच क्वेश्चन बनते हैं, और होमोनिम्स की बात करें तो सीधा सीधा एक क्वेश्चन, यानी कि टीयर टू की टॉपिक वाइज वेटेज देखें तो ये है ओवरऑल आपके 45 क्वेश्चंस को लेकर। अब पॉइंट क्या आता है बच्चों कि आ, अगर हम टीयर टू का जो पेपर इस बार हुआ था 2023 का, तो अगर उसका हम चेक करें कि किस कौन से टॉपिक से कितने क्वेश्चंस पूछे गए थे इस बार 2023 में, तो डायरेक्ट इनडायरेक्ट के सीधे सीधे तीन क्वेश्चन थे, प्रोनाउन के दो क्वेश्चन थे, टेंस से रिलेटेड तीन क्वेश्चन थे, वर्ब से रिलेटेड एक क्वेश्चन था, पैसिव से रिलेटेड दो क्वेश्चन। वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन की मैं बात करूं तो सीधे सीधे दो क्वेश्चन, एडजेक्टिव पांच, स्पेल आपका सीधा सीधा दो। इस बार पूरी ग्रामर में अगर सबसे ज्यादा पूछा था एडजेक्टिव, आप पेपर मेंस उठाओगे क्योंकि मेंस का ही एनालिसिस है, मेंस उठाओगे तो आप देखोगे भरकर क्वेश्चंस आए थे इस बार, सीधा पांच क्वेश्चंस। और एडजेक्टिव में भी जानते हो सबसे ज्यादा क्वेश्चन किस तरह के थे, डबल कंपैरेटिव, डबल कंपैरेटिव पे सबसे ज्यादा क्वेश्चन थे। पांच में से ये लगा लो तीन क्वेश्चन सीधा सीधा डबल कंपैरेटिव पे थे, ठीक है। और स्पेल टेस्ट की मैं बात करूं तो दो, प्रीपोजिशन से दो क्वेश्चन थे, ईडियम से दो, होमोनिम से एक, फ्रेजल से था एक, सेंटेंस फॉर्मेशन की मैं बात करूं तो एक, एंड सिनोनिम एक, क्लोज टेस्ट से पांच और पैसेज से आपके सीधा सीधा बारह। ये नंबर ऑफ क्वेश्चंस आपके 45 हुए 2023 टीयर टू के क्वेश्चन पेपर के, ठीक है। अब पॉइंट देखो क्या आता है बच्चों कि अब आते हैं उन स्टूडेंट को पर जो बिल्कुल बिगिनर है, नया नया शुरू करा है उन्होंने पढ़ना, है ना, नया नया पढ़ना शुरू करा है, यानी कि तैयारी शुरू करी है और इंग्लिश है उनकी बहुत ज़्यादा कमज़ोर। किस तरह से हम तैयारी करें और कितना टाइम हमें डेली बेसिस पे देना है, किस टॉपिक को सबसे पहले उठाएं और किसको बाद में उठाएं। और मॉक, बच्चा बहुत ज़्यादा कंफ्यूज होता है मॉक टेस्ट को लेकर, मॉक टेस्ट कब लगाएं। मैं आप बच्चों को एक चीज़ सजेस्ट ये करूंगी कि मॉक टेस्ट आप लगाइए, बिल्कुल लगाइए, लेकिन आप एटलीस्ट तब लगाइए जब आपका सिलेबस 60 से 70% कंप्लीट हो जाए, आप उस लायक हो जाओ कि आप मॉक टेस्ट पढ़कर क्वेश्चन को करने लायक बन जाओ, तो मॉक टेस्ट लगाओ तो तो बेनिफिट आपको मिलेगा, अदरवाइज मॉक लगाने का कोई बेनिफिट नहीं है। उससे देखोगे तो आप सिर्फ और सिर्फ डिमोटिवेट होंगे। आपको सबसे पहले तैयारी शुरू करनी है, अगर आप बिगनर हैं तो बिल्कुल शुरू करो, सबसे पहले अपना बेस बनाओ, ठीक है, सबसे पहले अपना बेस बनाओ, यानी कि बेसिक चीजों को सीखो। अब ये यहाँ पर वो इंग्लिश नहीं सीखनी है, मैं मतलब आई, है ना, जा रहा हूं मतलब I am going, इस तरह की इंग्लिश नहीं सीखनी है। बेसिक चीजें सीखो। बेसिक के अंदर आपका ग्रामर, क्योंकि आपने एनालिसिस के अंदर देखा कि improvement, cloze test, filler, direct, indirect, active, passive, ये सब क्या है, ग्रामर ही तो है। और इनके क्वेश्चंस, नंबर ऑफ क्वेश्चंस आपने देखे, एडजेक्टिव से सीधा सीधा पाँच क्वेश्चन है, प्रीपोजिशन से क्वेश्चन है, आपके टेंस से क्वेश्चन है, नाउन से क्वेश्चन है, ये मेंस का एनालिसिस है। तो आप देख रहे हो कि ग्रामर की एक अच्छी खासी वेटेज हमेशा हमेशा से रही है एसएससी के अंदर और वो अभी भी बरकरार है, ठीक है। तो इसके लिए आपको अपनी ग्रामर को अच्छा करना पड़ेगा। जब एक बेस बन जाएगा बच्चों का तो आपके अंदर एक कॉन्फिडेंस आएगा। कॉन्फिडेंस तभी आता है जब हमें कोई चीज़ पता है, तो फिर धीरे धीरे कॉन्फिडेंस आएगा। कॉन्फिडेंस आएगा तो चीज़ें अपने आप आपके मन से, दिल से निकलेंगी, आई कैन, आई कैन. और जैसे ही आप I can निकलना शुरू हो, इट मीन्स आप एक सही डायरेक्शन पर बिल्कुल चल पड़े हैं सही तरीके से, और आप 2024 में सरकारी नौकरी पा सकते हो। तो इसके लिए आपको ग्रामर के लिए कुछ नहीं करना, आप ssc bullet की प्लेलिस्ट पे जाएं। बहुत सारे ऐसे बच्चे होंगे, सरकारी नौकरी वही बच्चा करता है जो एक मिडिल क्लास फैमिली से बिलोंग करता है, ठीक है। पैसा बहुत ज़्यादा नहीं है, बहुत ही मुश्किल से गुजारा चल रहा है घर का, तभी हम सरकारी नौकरी की तैयारी करते हैं। अब बहुत सारे ऐसे बच्चे होंगे जो बहुत फाइनेंशियली बिल्कुल अच्छे नहीं होंगे, तो उनके लिए आप सभी उन स्टूडेंट्स के लिए ssc bullet पर आपको एक प्लेलिस्ट मिलेगी गोल्डन रूल्स की। मैं आपको ये बता दूं, ये गोल्डन रूल्स नाम ही नहीं है गोल्डन रूल्स, ये वाकई में ही गोल्डन रूल्स हैं, क्योंकि ये वो रूल्स हैं जिससे एक भी क्वेश्चन एसएससी में इससे बाहर नहीं होगा। आप इन रूल्स को अगर प्रॉपर तरीके से क्लासेस ले लो आप ssc bullet पे, आपको किसी भी पेड बैच को खरीदने की जरूरत नहीं पड़ेगी ग्रामर के लिए। ये वाकई में ही उन रूल्स को मैंने इन क्लास में और पूरे अच्छे से एक्सप्लेन कर रखा है। ये ऐसा बिल्कुल नहीं आप क्लास लोगे आपको अपने आप समझ आ जाएगा। बाकी जो रेगुलर बच्चे क्लासेस लेते हैं उनको सब क्लियर होगा कि ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि ये फ्री में है तो आपको सिर्फ ऐसे पढ़ाया हुआ है, हर एक पॉइंट को एक्सप्लेन किया गया है ताकि आपका डाउट बचे ही ना, बिना डाउट के आप चीजों को कर सको एक अच्छे स्कोर के साथ। तो ये गोल्डन रूल्स आपको ग्रामर में बहुत हेल्प करेगा। बहुत हेल्प का मतलब ये है कि आप हर एक क्वेश्चन को प्रीवियस उठा के देखो, इन गोल्डन रूल्स को पढ़ने के बाद तो आप ग्रामर को अच्छे से कर सकोगे। दूसरा पॉइंट आता है आपके रीडिंग को लेकर। रीडिंग के अंदर सबसे ज्यादा जो बच्चा फंसता है वो फंसता है पैराजम्बल, यानी कि जो आपने पढ़े होंगे जंबल सेंटेंसेस, पैराजम्बल में फंसता है बच्चा, और दूसरा क्लोज टेस्ट में फंसता है।
और अगर आप ssc bullet की प्लेलिस्ट को चेक करोगे तो इन दोनों की अलग अलग प्लेलिस्ट बनी हुई है। पैराजम्बल की प्लेलिस्ट अलग है और क्लोज टेस्ट की प्लेलिस्ट अलग है। इसी नाम से मिलेगी क्लोज टेस्ट और पैराजम्बल, जिसमें मैंने बहुत सारे ट्रिक्स के साथ ट्रिकी तरीके से आपको बताया हुआ है किस तरह से आप पैराजम्बल के क्वेश्चन को कम से कम समय में कर सकते हो और 100% एक्यूरेसी के साथ। तो वहां पर आप उस प्लेलिस्ट पे जाके इस पैराजम्बल को सीख सकते हो। बाकी आप लाइव क्लासेस को भी अटेंड कर सकते हो। लाइव क्लासेस जो है आपकी चलती हैं रेगुलर, एक सुबह 10 बजे रहती है, सुबह 10 बजे, और एक आपकी 3:15 पर रहती है, सवा तीन बजे। ये दो लाइव क्लासेस रेगुलर बेसिस पे रहती हैं आपकी ssc bullet पे इंग्लिश की। यहाँ पर पैराजम्बल और क्लोज टेस्ट की हर ट्रिक को मैंने डिस्कस कर रखा है और यहाँ पर क्वेश्चंस प्रीवियस क्वेश्चंस हैं, पीवाईक्यूज को करा रखा है। पीवाईक्यूज से एक आपको हेल्प मिलेगी कि आपको ये पता है कि एग्जाम का पैटर्न ये है इस तरह के, और लेटेस्ट पीवाईक्यूज है 2023 तक के सारे मैं पीवाईक्यूज इन दोनों से रिलेटेड मैं करा चुकी हूँ। बाकी लाइव क्लासेस में भी मैं करा रही हूँ। तो यहाँ पर आप लेटेस्ट पैटर्न पे सारे पीवाईक्यूज लगा सकते हो। तो आपका ये वाली जो प्रॉब्लम है इसका सॉल्यूशन भी आपको ssc bullet प्लेलिस्ट पे जाकर मिल जाएगा। तीसरा बचता है आपका वोकैबुलरी। वोकैब में आप बच्चों को प्रॉब्लम आती है किस तरह से वर्ड को लर्न करें, बहुत सारे शब्द हैं, कितने शब्द याद रखें और कितने शब्दों को छोड़ना है, उन सब के लिए भी आपको प्लेलिस्ट पे जाना है ssc bullet की, तो वहां पर जाकर आपको वोकैबुलरी मिल जाएगी। बाकी इसके लिए लाइव क्लासेस सुबह 10 बजे, वोकैब की जो लाइव क्लास होती है वो मॉर्निंग में चलती है सुबह 10 बजे, वो 10 बजे वाली आप क्लास लो वोकैब की रेगुलर बेसिस पे, उसके अंदर आपका पूरा सॉल्यूशन मिलेगा आपको। किन वर्ड्स को एसएससी बार बार पूछता है, रिपीटेशन बहुत होता है एसएससी के अंदर, कौन से वर्ड बार बार पूछे जाते हैं वो सब वर्ड्स मैं आपको कराती हूँ सुबह 10 बजे वाली क्लास में। बाकी आप प्लेलिस्ट पे जाकर भी चेक कर सकते हो, वहां पर भी आपको सब वोकैब की क्लासेस मिलेंगी। कुछ ऐसे बच्चे हैं जो अगर बैच को खरीदना चाहते हैं तो उन सभी बच्चों के लिए न्यू ईयर पर एक ऑफर है आप सभी बच्चों के लिए कि एक इंग्लिश फाउंडेशन बैच है जो बैच सिर्फ आपको एप्लीकेशन पे मिलेगा। उसके लिए आपको ssc bullet ऐप को डाउनलोड करना पड़ेगा, कहाँ से, प्ले स्टोर से जाकर, और वो बैच अभी न्यू ईयर पर आपको एक डिस्काउंट मिलेगा केवल थ्री फिफ्टी रुपीज में एट्टी परसेंट ऑफ के साथ। तो ये बैच के लिए आपको क्या करना है, प्ले स्टोर पे जाके ssc bullet ऐप को डाउनलोड करना है। ये जो बैच है ये प्री प्लस मेंस दोनों के लिए है। और इस बैच में आपको क्या-क्या मिलेगा, इस बैच में सबसे पहले आपको टॉपिक वाइज क्लासेस मिलेंगे, सभी टॉपिक्स की क्लासेस मिलेंगी, उसके साथ साथ टॉपिक वाइज प्रैक्टिस क्वेश्चंस और फ्री टेस्ट सीरीज मिलेगी आपको, प्लस जो भी डाउट्स हैं उसके लिए आपके डाउट सेशंस रहेंगे।
अब ये जो ऑफर है बच्चों, ये कुछ टाइम के लिए, लिमिटेड टाइम के लिए है, यानी कि ऑफर जो है वो थर्टी फर्स्ट जैन से स्टार्ट होगा। ये जो ऑफर है आपका थर्टी फर्स्ट जैन से स्टार्ट होगा और ये थर्टी फर्स्ट दिसंबर से, सॉरी थर्टी फर्स्ट दिसंबर से स्टार्ट होगा और सेवन जैन तक रहेगा 2024, ठीक है। ये वैलिड रहेगा सात जनवरी 2024 तक वैलिड, और आप इसको थ्री फिफ्टी रुपीज में SSC bullet ऐप से ले सकते हैं। अब जो बच्चे नहीं ले सकते उनके लिए मैंने आपको पूरा सॉल्यूशन बता दिया कि जो भी बच्चा बिल्कुल फाइनेंशियली अच्छा नहीं है वो पचास रुपए का कोर्स भी नहीं खरीद सकता, सौ रुपए का कोर्स भी नहीं खरीद सकता, आपको जरूरत भी नहीं है खरीदने की। उसके लिए आपको पूरा ए, हर एक चीज मैंने करा रखी है जिसको आपको सिर्फ प्लेलिस्ट पे जाना है और ये इन्हीं नाम से मिलेगी, golden rules, parajumble, cloze test, vocabulary, इन नाम से प्लेलिस्ट बनी हुई है और आप वहां पर जाकर इन क्लासेस को ले सकते हो। और मैं इस चीज की आपको गारंटी देती हूँ कि अगर आपने ये सारी चीजों को पढ़ लिया और उसके बाद 2024 में आपका सिलेक्शन कोई भी नहीं रोक सकता। अगर मैं इंग्लिश की बात करूं तो एक अच्छे स्कोर के साथ आप जरूर अपनी सरकारी नौकरी ले लेंगे। अब देखो पॉइंट आता है मॉक टेस्ट को लेकर। मैंने आपको मॉक टेस्ट पहले ही बता दिया कि मॉक टेस्ट आपको तब लगाने हैं जब 60 से 70% सिलेबस कंप्लीट हो जाए। अब कुछ ऐसे बच्चे होंगे जिनको ऑलरेडी चीजें पता है क्योंकि वो कई सालों से तैयारी कर रहे हैं, तो वो बच्चे बिल्कुल मॉक टेस्ट लगाना शुरू कर दो। मॉक टेस्ट आपको SSC bullet ऐप पर मिल जाएंगे। आप SSC bullet ऐप पर जाएंगे तो आपको वहां पर मॉक टेस्ट की सीरीज मिलेगी, तो आप वहां पर जाके मॉक टेस्ट लगा सकते हो, ठीक है। सो बाकी जो बिगिनर्स हैं वो इसी तरह से चीजों को पढ़ना शुरू करो। अब इसके अलावा एक 10 बजे जो मैंने क्लास बताई आपको, लाइव क्लास, उसके अंदर आपकी एक तो वोकैब की क्लास होती है और उसके साथ साथ आपकी टॉपिक वाइज क्लासेस चलती हैं। हर टॉपिक की क्लासेस चलती हैं, टॉपिक वाइज क्लासेस होती हैं, तो वो सब बच्चे वहां पर टॉपिक वाइज क्लासेस भी ले सकते हैं, सुबह 10 बजे भी ले सकते हैं। इसके साथ साथ मैं रिकॉर्डेड क्लासेस डालती हूँ हर टॉपिक की, यानी कि एक मैंने सीरीज स्टार्ट करी है टॉपिक्स की, जिस सीरीज का नाम है zero to hero, zero to hero, कि आप किस तरह से जीरो से हीरो बन सकते हैं, वो सीरीज का नाम है। तो आप उस सीरीज को जरूर देखें। जिनको मैं कहती हूँ आपको नहीं आता आर्टिकल ए यूज कहाँ होगा, आपको नहीं पता वॉवल किसको कहते हैं, आपको नहीं पता कॉन्सोनेंट किसको कहते हैं, नहीं पता कोई बात नहीं, आप इस सीरीज को देखो सब जान जाओगे। आप इस सीरीज को देखो क्वेश्चंस लगाना शुरू कर दोगे, ठीक है, क्योंकि इन सब चीजों के लिए नॉलेज चाहिए और आपको हर एक चीज मैंने बेसिक से कराई हुई है। इस सीरीज के अंदर जीरो, जो जीरो टू हीरो है, हर टॉपिक को मैंने बेसिक से पढ़ा रखा है, तो आप इस वाली सीरीज को जरूर चेक करें आप सभी बच्चे।
और बाकी जो भी डाउट्स होते हैं एनी टाइम आप मुझे कॉल कर सकते हो SSC bullet नंबर पे। अपनी जो भी सजेशंस होती है, रिक्वायरमेंट होती है, मैं हमेशा आप बच्चों से कहती हूँ कि आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख दिया करो, क्योंकि हर कमेंट को मैं ज़रूर पढ़ती हूँ। तो आप उनको लिखो, चीज़ों को पूछो जो भी है, और लाइव क्लासेस लेना मत भूलो। और अगेन मैं आप सभी से कहती हूँ <laughs> कि wish you a very happy new year, और अच्छे से 2024 एक गोल्डन ईयर बनाओ अपना। क्यों? क्योंकि इस साल आपको कैसे भी करके नौकरी लेनी है, सरकारी नौकरी, ठीक है। तो उसके लिए आप लगे रहो, ssc bullet पर क्लासेस लेते रहो। So thank you student for this session. बाकी इस तरह के सेशंस आप रेगुलर बेसिस पे लेते रहो मेरे साथ ssc bullet पे।